तो यहाँ पे मैंने ये टू टेबलस्पून सूजी लिया है। phirni बनाने के लिए हमने मेजरमेंट्स का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, तभी परफेक्ट कंसिस्टेंसी का बन सकता है। तो टू टेबलस्पून सूजी के लिए मैंने टू टेबलस्पून घी लिया है। और यहाँ पे मैं आज स्टीविया यूज़ करने वाली हूँ। यहाँ पे मैं ये अंदर एक स्पून है उसका टू स्पून यूज़ करूँगी। अगर आप लोग चीनी यूज़ करते हैं तो टू टेबलस्पून चीनी दीजिएगा। और यहाँ पे ये दूध लिया है टू कप्स। अगर आप एम एल के हिसाब से देखेंगे तो फाइव हंड्रेड एम एल होता है। तो टू टेबलस्पून शुगर अगर देते हैं तो two tablespoon sugar, two tablespoon सूजी, टू टेबलस्पून घी और टू कप मिल्क। इसी मेजरमेंट से बनाएंगे तो परफेक्ट कंसिस्टेंसी का बनेगा। और ये है नट्स गार्निशिंग के लिए। तो एक पैन लिया है मैंने, इसमें मैं अभी ये घी ऐड करूँगी और थोड़ा सा हम लोग ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करेंगे। ज़्यादा ब्राउन कलर का नहीं होने देना है, बस आधा एक मिनट के लिए हल्का सा बस इसे क्रिस्पीनेस आना है, क्योंकि हम लोग फिर से सूजी के साथ भी इसे रोस्ट करेंगे। ये देखिए आधा एक मिनट करीब हो गया है। अब इसमें मैं सूजी ऐड कर दिया। इसे भी हल्का सा ही रोस्ट करना है, हलवा के जैसा नहीं। इसको भी अनदर वन टू मिनट्स के लिए ही बस रोस्ट कर लेना है। अब मैं इसमें दूध ऐड कर दिया। दूध को रूम टेम्परेचर में चाहिए, गर्म या ठंडा दूध नहीं चाहिए, रूम टेम्परेचर वाला दूध चाहिए। और बस इसे अभी पकाते रहना है हमें। मैं यहाँ पे ये थोड़ा केसर के स्ट्रेंथ्स डाला है। अगर आप लोग चाहें तो पानी में भिगो के या दूध में भिगो के भी डाल सकते हैं, और ज़रूरत नहीं है वैसे भिगोने का, क्योंकि हम लोग इसमें पकाएंगे ही तो केसर का कलर और फ्लेवर दोनों निकल आएगा। इसे बस ऐसे ही पकाते रहना है। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, kheer के जैसा टाइम नहीं लगता है, लेकिन धीमी आंच पे हमें पकाते रहना होता है जब तक गाढ़ा नहीं हो जाता। अगर आप लोग इस स्टेज में मतलब शुरू से ही अगर सूजी ज़्यादा देते हैं तो गाढ़ा तो बहुत जल्दी हो जाएगा, लेकिन उसका टेस्ट नहीं आएगा, कंसिस्टेंसी ख़राब हो जाएगा एक्चुअली। तो इसलिए बस ऐसे इसी परफेक्ट मेजरमेंट के साथ आप लोग बनाइए तो इसका कंसिस्टेंसी बहुत अच्छा आने वाला है। तो ऐसे ही बस पकाते रहना। बहुत सिंपल रेसिपी है, बहुत इजी रेसिपी है। आप लोग इसे गर्म भी सर्व कर सकते हैं या फ्रिज में रख के इसे चिल्ड भी सर्व किया जाता है। तो ये अराउंड सिक्स सेवन मिनट्स हुआ है, तो बस ऐसे ही हमें पकाते रहना है। अराउंड फिफ्टीन मिनट्स में हम लोग का phirni बनके तैयार हो जाता है।
मैंने यहाँ पे वीडियो का स्पीड बढ़ाया हुआ है। तो बस अभी हम लोग का ये phirni बनने ही वाला है, ज़्यादा टाइम नहीं है। पूरा पकने के बाद ही हमें इसमें शुगर ऐड करना है। मैं तो शुगर नहीं ऐड करने वाली हूँ। ये देखिए पक गया है, अच्छे से उबल गया है। अब मैं इसमें ये जो स्टीविया पाउडर है उसे यूज़ करने वाली हूँ। ये बहुत हेल्दी होता है क्योंकि अगर आप लोग वेट लूज़ वगैरह करना चाहते हैं तो इसके लिए तो आप शुगर यूज़ नहीं कर सकते हैं, तो स्टीविया बेस्ट ऑप्शन है। तो इसके अंदर ये जो चम्मच दिया गया है इससे मैं टू स्पून देने वाली हूँ। ये टू स्पून से ही ये phirni का परफेक्ट मीठा जो है परफेक्ट आ जाता है। अगर आप लोग शुगर यूज़ करेंगे तो टू टेबल स्पून दे दीजिए। तो बस ये हम लोग का phirni बनके तैयार हो गया है। बस इसे हम लोग का नट्स वगैरह के साथ मैं इसे गार्निश करके इसे सर्व कर सकती हूँ। लेकिन मैं आज चिल सर्व करने वाली हूँ, तो रूम टेम्परेचर में आने के बाद मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी और उसके बाद मैं इसे ठंडा सर्व करने वाली हूँ। तो ज़रूर ट्राई करके देखिएगा ये रेसिपी, और अगर आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को एक लाइक they दीजिएगा। Thank you.